पाकिस्तानी टीम कितनी अनप्रोफेशनल है ये अक्सर नजर आता है। इसका ताजा सबूत इंग्लैंड के साथ चल रही टी ट्वेंटी सीरीज में भी मिला। छठा टी ट्वेंटी मैच जब पाकिस्तान की टीम इंग्लैंड से बुरी तरह से हार गई तो प्रेस कॉन्फ्रेंस अटेंड करने का साहस न कप्तान बाबर आजम में रहा, न ही टीम मैनेजमेंट ने किसी और प्लेयर को पीसी अटेंड करने भेजा। ले देकर उनके पास गेंदबाजी कोच Shaun Tait थे, इसीलिए इस बार भी टेट को ही पत्रकारों के सवालों के जवाब देने भेज दिया। टीम मैनेजमेंट की इस हरकत से कोच खासे नाराज हो गए। सवालों के जवाब देने को बैठते ही उन्होंने खुद पाकिस्तान की पोल खोलते हुए कहा, हम जब भी बुरी तरह से हारते हैं तो वो मुझे भेजते हैं जब हमें करारी शिकस्त मिलती है। हैरानी की बात तो ये हुई कि शॉन टैट का ऐसा बोलते ही पीसीबी के मॉडरेटर ने टेट के सामने रखा माइक्रोफोन बंद कर दिया और सरकास्टिक अंदाज में पूछा, क्या वो ठीक है? लेकिन शॉन ने इसका जवाब देते हुए कहा, हाँ वो ठीक है। इसके बाद जब पत्रकारों के सवाल शुरू हुए तो उन्होंने कमजोर बॉलिंग को लेकर ही सवाल दागने शुरू किए, जिनका जवाब देने में टेट असहज नजर आए। Shaun Tait जानते थे इस मैच में गेंदबाजों की बुरी तरह से धुनाई हुई है और इंग्लैंड ने आसानी से पाकिस्तानी बॉलर्स की धज्जियां उड़ाते हुए पंद्रहवें ओवर में मैच आठ विकेट से जीत लिया। दरअसल पहले बैटिंग करते हुए पाकिस्तान ने एक सौ उनहत्तर रन बनाए थे, जिसके जवाब में बैटिंग करने उतरी इंग्लैंड की शुरुआत बेहद शानदार रही। इंग्लैंड के ओपनर बल्लेबाज फिल शॉल्ट ने पाकिस्तानी बॉलर्स की धज्जियां उड़ाते हुए इकतालीस बॉल पर अठासी रन जड़ दिए, जिसके बाद इंग्लैंड की टीम केवल चौदह दशमलव तीन ओवर में दो विकेट के नुकसान पर एक सौ सत्तर रन बनाकर मुकाबला जीत गई। आपको बता दें, शॉन टैट इसी साल फरवरी में पाकिस्तानी टीम के गेंदबाजी कोच बने हैं। उनकी कोचिंग में पाकिस्तानी बॉलर्स ने बेहतर प्रदर्शन तो किया है, लेकिन टॉप बॉलर्स लगातार फिटनेस की समस्याओं से भी जूझ रही हैं, जिसका खामियाजा पाकिस्तान को बड़े मैचों में भुगतना पड़ रहा है। ऑस्ट्रेलियाई टेट अपने जमाने के नामी गेंदबाज रही हैं। साल दो हज़ार सत्रह में उन्होंने cricket से संन्यास लेकर अफगानिस्तानी टीम के साथ काम किया। अब वो पाकिस्तानी टीम के साथ जुड़े हैं।